दोस्तों नमस्कार, स्वागत है आप सभी का MGV study point YouTube channel में। तो दोस्तों आज की हमारी जो सीरीज है ये वीकली current affair 2020 की सीरीज है। बात करेंगे ये current affair है, ये नवंबर के सेकंड वीक का जो current affair है जिसमें एमसीक्यू टाइप टोटल 20 क्वेश्चन है। नवंबर का एक वीडियो पहले अपलोड हो चुका है। तो बात करेंगे ये JMRC, REET, HSSC, patwari, police, high court, LDC और अन्य सभी परीक्षाओं के लिए महत्वपूर्ण रहने वाला वीडियो है। तो इसे लास्ट तक जरूर देखें, लाइक शेयर भी करें और अभी तक अपने यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो ज़रूर इसको सब्सक्राइब भी कर ले और अपने फ्रेंड्स को भी फॉरवर्ड करते रहिए। तो चलिए हम बात कर लेते हैं आज के हमारे इन ट्वेंटी क्वेश्चन की। तो क्वेश्चन फर्स्ट आपके सामने है। क्वेश्चन फर्स्ट, हाल ही में देश के किस राज्य में एशिया की पहली सौर ऊर्जा कपड़ा मिल खोले जाने की घोषणा की गई है? तो बात कर रहे हैं एशिया की पहली सौर ऊर्जा कपड़ा मिल और ये कहाँ पे खोलने की घोषणा की गई है? तो यहाँ पे हमारा आंसर है ऑप्शन बी करेक्ट है, महाराष्ट्र। महाराष्ट्र में एशिया की पहली सौर ऊर्जा कपड़ा मिल खोले जाने की घोषणा की गई है। और चलते हैं, बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। तो नेक्स्ट हमारे पास क्वेश्चन नंबर है सेकंड। क्वेश्चन सेकंड में निम्न में से कौन सा देश जी ट्वेंटी समूह का सदस्य नहीं है? जो देश जी ट्वेंटी का सदस्य नहीं है और जिनका हाल ही में पंद्रहवां शिखर सम्मेलन संपन्न हुआ। जी ट्वेंटी का पंद्रहवां शिखर सम्मेलन संपन्न हुआ है, लेकिन ऐसा इनमें से कौन सा देश है जो इनका सदस्य नहीं है? और यहाँ पे हमारा आंसर बनता है ऑप्शन डी पाकिस्तान। पाकिस्तान है वो जी ट्वेंटी समूह का सदस्य देश नहीं है। और चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। तो नेक्स्ट हमारे पास क्वेश्चन नंबर है थ्री। क्वेश्चन थ्री, हाल ही में किस राज्य ने इंदिरा गांधी मातृत्व पोषण योजना की शुरुआत की है? तो अब हम बात कर रहे हैं इंदिरा गांधी मातृत्व पोषण योजना की शुरुआत कौन से राज्य ने की है? और यहाँ पे हमारा आंसर है ऑप्शन बी राजस्थान। ये राजस्थान के चार जिले जो टीएसपी क्षेत्र है उनमें अभी शुरुआत की गई है। इसके तहत छः हजार रुपये दूसरी संतान के लिए दिए जाते हैं। ये मातृत्व पोषण योजना है जो राजस्थान ने इसकी पहल की है। और बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। तो नेक्स्ट हमारे पास क्वेश्चन नंबर है फोर।
क्वेश्चन फोर में हाल ही में किसे बुकर पुरस्कार से सम्मानित किया गया है? तो बात कर रहे हैं बुकर पुरस्कार से किसे नवाजा गया है और बुकर पुरस्कार प्राप्त करने वाले यहाँ पे हमारा answer option A Douglas Stuart है। डगलस स्टुअर्ट है जो बुकर पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। और बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। तो नेक्स्ट हमारे पास क्वेश्चन नंबर है फाइव पे। तो वीडियो को अभी तक लाइक शेयर नहीं किया तो जरूर करें, चैनल को भी सब्सक्राइब कर दीजिए और अपने फ्रेंड्स को भी फॉरवर्ड कर दीजिए और कमेंट करके भी बताइए कि वीडियो आपका कैसा लगा। क्वेश्चन फाइव में हाल ही में किसे आदित्य विक्रम बिरला कला शिखर पुरस्कार 2020 से सम्मानित किया गया है? तो अब हम बात कर रहे हैं उस पर्सन की, उस व्यक्ति की जिसे आदित्य विक्रम बिरला कला पुरस्कार 2020 का सम्मान प्राप्त हुआ है। और यहाँ पे हमारा answer option D Naseeruddin Shah को आदित्य विक्रम बिरला कला शिखर पुरस्कार 2020 से सम्मानित किया गया है। चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। तो नेक्स्ट हमारे पास क्वेश्चन नंबर है सिक्स। क्वेश्चन सिक्स से निम्न में से किस राज्य में भारत की पहली ई लोक अदालत का आयोजन किया था? तो हम बात कर रहे हैं भारत की ई लोक अदालत का आयोजन और किस राज्य में किया गया था? तो यहाँ पे हमारा आंसर है ऑप्शन ए छत्तीसगढ़। भारत के छत्तीसगढ़ राज्य में पहली ई लोक अदालत का आयोजन किया गया था। और बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। तो नेक्स्ट हमारे पास क्वेश्चन नंबर है सेवन। क्वेश्चन सेवन में हाल ही में किस टेनिस खिलाड़ी ने एटीपी टूर फाइनल्स 2020 का खिताब अपने नाम किया है? तो अब हम बात कर रहे हैं 2020 में जो कौन सा टेनिस खिलाड़ी है जिसने एटीपी टूर फाइनल का खिताब अपने नाम किया है। और यहाँ पे हमारा आंसर है ऑप्शन सी डेनिल मेदवेदेव ने ये एटीपी टूर फाइनल 2020 का खिताब जीता है। और चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। तो नेक्स्ट हमारे पास क्वेश्चन नंबर है एट। क्वेश्चन एट की अगर बात की जाए तो आपसे पूछा जा रहा है कि हाल ही में भारत सरकार द्वारा आवास दिवस 2020 मनाया गया है और प्रतिवर्ष ये कब मनाया जाता है? तो हम बात कर रहे हैं आवास दिवस की और ये आवास दिवस प्रतिवर्ष कब मनाया जाता है? और यहाँ पे हमारा आंसर ऑप्शन डी 20 नवंबर को, ऑप्शन डी करेक्ट है। 20 नवंबर को प्रतिवर्ष भारत सरकार द्वारा आवास दिवस के रूप में मनाया जाता है। और चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। तो नेक्स्ट हमारे पास क्वेश्चन नंबर है नाइन। क्वेश्चन नाइन से पहले अगर वीडियो को लाइक शेयर नहीं किया है, चैनल को भी सब्सक्राइब नहीं किया तो जरूर ये करें।
कमेंट करके भी बता दीजिए वीडियो आपको कैसा लगा। हाल ही में अंतर संसदीय संघ ने किसे अपना एक्सटर्नल ऑडिटर नियुक्त किया गया है? तो बात कर रहे हैं अंतर्राष्ट्रीय संसदीय संघ ने जिसे एक्सटर्नल ऑडिटर नियुक्त किया गया है वो कौन है? और यहाँ पे हमारा answer option D Girish Chandra Murmu. Girish Chandra Murmu को अंतर संसदीय संघ जो कि एक्सटर्नल ऑडिटर के रूप में नियुक्त किया गया है। चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। तो नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर है टेन और क्वेश्चन टेन में हाल ही में दक्षिणी अमेरिका के किस देश में चंपारे वायरस के संक्रमण की पुष्टि हुई है? तो बात कर रहे हैं दक्षिण अमेरिका के उससे कि जो चंपारे वायरस के संक्रमण की पुष्टि हुई है और यहाँ पे हमारा आंसर है ऑप्शन सी बोलीविया में। दक्षिणी अमेरिका के बोलीविया में चंपारे वायरस के संक्रमण की पुष्टि की गई है। और चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। तो आगे क्वेश्चन नंबर है इलेवन। क्वेश्चन इलेवन में सुदीप त्यागी का संबंध किस खेल से है जिन्होंने हाल ही में संन्यास की घोषणा की है? तो अब हम बात कर रहे हैं सुदीप त्यागी की, जिसने हाल ही में संन्यास लेने की घोषणा की है और वो है क्रिकेट से संबंधित। ऑप्शन बी करेक्ट है, क्रिकेट से संबंधित सुदीप सुदीप त्यागी है और इन्होंने संन्यास की घोषणा की है। चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। तो आगे हमारे पास क्वेश्चन नंबर है ट्वेल्व। क्वेश्चन ट्वेल्व, हाल ही में भारत सरकार के किस मंत्रालय ने महिला सशक्तिकरण के लिए लीलावती अवार्ड की शुरुआत की है? तो बात कर रहे हैं लीलावती अवार्ड और ये किस मंत्रालय ने शुरू किया है? तो यहाँ पे हमारा आंसर ऑप्शन डी शिक्षा मंत्रालय ने। शिक्षा मंत्रालय ने महिला सशक्तिकरण के लिए लीलावती अवार्ड की शुरुआत की गई है। और चलते हैं नेक्स्ट, हमारे पास क्वेश्चन नंबर है थर्टीन। क्वेश्चन थर्टीन में फीफा अंडर सेवनटीन महिला फुटबॉल विश्व कप 2022 कहाँ आयोजित किया जाएगा? तो बात कर रहे हैं फीफा अंडर सेवनटीन महिला फुटबॉल विश्व कप और ये 2020 2022 में कहाँ पे आयोजित किया जाएगा? तो बात कर रही हैं इसकी और यहाँ पे हमारा आंसर है ऑप्शन बी भारत में। ये फीफा अंडर सेवनटीन महिला फुटबॉल विश्व कप 2022 का भारत में आयोजित किया जाएगा। और चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। तो आगे हमारे पास क्वेश्चन नंबर है फोर्टीन। क्वेश्चन फोर्टीन, हाल ही में किस राज्य की विधानसभा ने सरना धार्मिक संहिता बनाए जाने के प्रस्ताव को पारित किया है? तो बात कर रहे हैं कौन सी राज्य की विधानसभा है जिसने सरना धार्मिक संहिता बनाए जाने का प्रस्ताव किया है? और यहाँ पे हमारा आंसर ऑप्शन ए झारखंड ने।
ऑप्शन ए है झारखंड राज्य ने ये सरना धार्मिक संहिता बनाए जाने का प्रस्ताव किया है। चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। तो आगे हमारे पास क्वेश्चन नंबर है फिफ्टीन। क्वेश्चन फिफ्टीन, हाल ही में जारी विश्व के 500 सुपर कंप्यूटर की सूची में भारत के परम सिद्धि सुपर कंप्यूटर का कौन सा स्थान है? तो बात कर रहे हैं भारत ने 500 सुपर कंप्यूटर का कलेक्शन किया है और यहाँ पे हम बात कर रहे हैं कि भारत का जो परम सिद्धि कंप्यूटर है ये कौन से स्थान पे है, और यहाँ पे हमारा आंसर है ऑप्शन सी तिरसठवां स्थान। भारत के परम सिद्धि कंप्यूटर का स्थान है वो तिरसठवां है और विश्व के 500 सुपर कंप्यूटर की एक सूची तैयार की गई है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर है सिक्सटीन। क्वेश्चन सिक्सटीन में मल्डोवा की नई राष्ट्रपति कौन बनी है? तो बात कर रही है मल्डोवा की नई राष्ट्रपति और यहाँ पे हमारा आंसर है माया सेडू। मल्डोवा की नई राष्ट्रपति माया सेडू बनी है। और चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। तो आगे हमारे पास क्वेश्चन नंबर है सेवनटीन। क्वेश्चन सेवनटीन, हाल ही में किस राज्य के उत्तर पुलिस स्टेशन को आईएसओ सर्टिफिकेट दिया गया है? तो बात कर रहे हैं कौन से राज्य की जो उत्तर पुलिस स्टेशन को ये आईएसओ सर्टिफिकेट दिया गया है, और यहाँ पे हमारा आंसर है ऑप्शन सी करेक्ट है, नागालैंड। नागालैंड की पुलिस को ये आईएसओ सर्टिफिकेट दिया गया है। और चलते हैं नेक्स्ट हमारे पास क्वेश्चन नंबर है एटीन। तो वीडियो को लाइक शेयर जरूर करें, चैनल को भी सब्सक्राइब कर दीजिए। क्वेश्चन एटीन में टेलीविजन दिवस कब मनाया जाता है? तो बात कर रहे हैं टेलीविजन दिवस की और ये कब मनाया जाता है, तो यहाँ पे हमारा आंसर ऑप्शन सी इक्कीस नवंबर को। विश्व टेलीविजन दिवस है ये इक्कीस नवंबर को मनाया जाता है। और चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। तो नेक्स्ट हमारे पास क्वेश्चन नंबर है नाइनटीन। क्वेश्चन नाइनटीन में राष्ट्रीय नवजात सप्ताह दो हज़ार बीस कब मनाया गया? तो बात कर रहे हैं राष्ट्रीय नवजात सप्ताह है दो हज़ार बीस कब मनाया गया था, और यहाँ पे हमारा आंसर ऑप्शन डी पंद्रह से इक्कीस नवंबर। पंद्रह से इक्कीस नवंबर राष्ट्रीय नवजात सप्ताह के रूप में मनाया गया है। और चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। तो नेक्स्ट हमारे पास क्वेश्चन नंबर है ट्वेंटी, जो कि इस वीडियो का लास्ट क्वेश्चन है। क्वेश्चन ट्वेंटी में वर्ल्ड फिशरीज डे कब मनाया जाता है? तो हम बात कर रहे हैं वर्ल्ड फिशरीज डे कब मनाया जाता है, और यहाँ पे हमारा आंसर है ऑप्शन सी इक्कीस नवंबर को। इक्कीस नवंबर को वर्ल्ड फिशरीज डे मनाया जाता है। तो दोस्तों इसी के साथ में वीडियो देखने के लिए धन्यवाद, लाइक शेयर करने के लिए धन्यवाद, और नेक्स्ट वीडियो अपलोड हो तब तक के लिए धन्यवाद।